हेलो फ्रेंड्स आज हम 2017 तचेस ये कोरियन मिस्ट्री धिलर मुए एक्स्प्रेंट करने वाले हैं इस मुवी में एक बुड़े लाइनलॉड के बिल्डिंग से एक लड़की गायब हो जाती है इसी शहर में एक सिरेल किलर भी है तो इस लड़की को बचाने के लिए ओल्ड डिटेक्टिव के साथ मिलकर ये सिरेल किलर की हंड पर जाते है बहुत इंटरस्टिंग है मुवी है तो चले इसका इस्प्रेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें दीखता है कि सिरेल किलर एक बुड़े आदमी को मार देता है यहाँ पर वो इस तरह से सब चीज़े रखता है कि लोग को लग है कि इसकी नैचरल डेत हुई है इसके बाद हम हमरे मेन क्यारेक्टर दीउक को देखते है यह एक बुड़ा लैंडलोड है यहाँ केला ही रहता है इसे डाइविडीज भी है और लोगों के साथ वो अच्छे से बरता हो नहीं करता किसी से भी अच्छी बात हो कर ले ऐसे हो इनी सकता इसके आसपास के लोग कोई भी इसके खिलाफ नहीं चाते पूरे सिटी में इसके बहुत सारी प्रॉपर्टीज है जिसको रेंड करता है इसके बाद हम देखते है कि डेवट अपने एक टेनन के पास आया है ये बेग बुड़ाई आदमी ओता है जिसका नाम होता है चाव चाव ने 2-3 महिनों से रेंड पेनी ही किया होताए तो देव कुसे अब मांग रहा होता है चाव कहता है कि मैं काम नहीं कर पा रहो वो जडरा बीमार है इसलिए उतज दे नहीं पा रहा देवक कहता है कि कुछ भी करो पर मुझे रेंट मिल जाना चाहिए तुम तुम्हारे संसे क्यों ने मांगते वो तो अमेरिका में है तुम उससे पैसे मांग सकते हो यह हम देखते हैं कि चाव के साथ उसके कुछ कोवरकर्स है यह बिमार है तो इसे मिलने के लिए वो आई है देवक बहुत स्टिकली बात कर रहा होता तो यह कहती है कि तुम ऐसे क्यों कर रहे हो यह रेंटी तो बागी है न वो तुमें दे देगा देवक कहता है कि तुमें इतनी सिंपती आ रही है तो तुम क्यों नहीं देती है इसके बाद देवक वहाँ से चला जाता है वो आगे सिटी में आता है तो ब्रीज के पास पुलिस को डेट बॉड़ी मिली हुई होती है वहाँ बहुत सारे लोग होते है और देवक ये देखने के लिए जाता है यहाँ पर उसे एक लड़गी दिखती है ये भी उसकी बिल्डिंग में रहती है ये उससे भी रेंड मांगता है ये हमारे मेन कैरक्टर है और इसका नाम होता है सू सू कभी भी रेंड टाइम पर नहीं देती इसे वज़े से देवक उससे अब मांग रहाता है इसके बाद हम देखते है कि सीटी में और एक बुड़े आदमी की डेथ हो चुकी है नेकसिन में देख सीटी में एक शॉप पर आता है ये भी शॉप वही ओन करता है और इसने मीन को रेंड पर दिया है देख मीन को पसंद करता है तो उससे बहुत अच्छे से बात करता है मीन उसे वेलकम करती है और उससे सैंडविच भी ओफर करती है ये बुड़ा है तो ये सैंडविच खाने से उससे तकलिफ होती है पर फिर भी ये सैंडविच भो ले लेता है यहाँ पर हम देखते हैं कि एक बुड़ा हाद में आता है उसके साथ उसकी वाइफ होती है जो विलचेर में है यह देखकर मीन देवक से कहती है कि कितनी फॉर्चुनेट है इसका पती इसका कितने सालों से खायाल रख रहा है इनकी जोड़ी बहुत ही रोमैंटिक है देवक केता है कि उसकी लाइफ कितनी खराब है उसे उसका ध्यान रखना पड़ता है देवक कितना भी कंट्रूल कर ले पर उस जिस तरीके से है उसी तरीके से बाते करता है तो कंट्रोल नहीं कर पाता जो body city में मिली थी ये देवक की ही एक building से मिली है पुलिस से जब देवक बात करता है तो उन्हें लगता है कि ये natural day थे रात में देवक जब घर पर आता है तो फिर से चाव से मिलने के लिए आता है वो देखता है तो चाव बहुत सारा खाना उसने लाया होता है चाव रूम में आता है तो उसके हाथ में beer वेग रहा होती है देवक कहता है कि तुम मेरे rent पे नहीं करते और अब तुम मजे कर रहे हो पार्टी कर रहे हो चाव कहता है कि मेरा पुराना friend यहार आ रहा है ये पुलिस में हुआ करता था देवक को बिलीव नहीं होता कि चाव डिरेक्टिव था चाव कहता है कि हमेशा से में कल्ट्रीट को ढूनने के लिए कुछ भी कर सकता था अब उसे लग रहा है कि जो ओल्ड मैन मर रहे है ये सब सिरियल किलर का काम है तीस साल पहले इसी तरीकी का केस उन्होंने हैंडल किया था और ये पैटर्न में आप हो रहा है पहले तीन ओल्ड मैन मरेंगे और इसके बाद लड़किया मरने वाली है चाओ केता है कि हम सब बुड़े लोग चर जाते हैं वहाँ पर दो तीन दिनों से मुझे एक होमलेस बुड़ा आत्मी दिखनी रहा है सिरियल किलर हमेशा उन्हीं लोग को टार्गेट करता है जिनके आगे पीछे कोई नहीं है इसे लग रहा है कि अब वो मर गया होगा दियोक उस पर जादा भेलिव नहीं करता और वहाँ से चला जाता है इसी बिल्ली में सू भी रहती है सू अपनी फ्रेंड के साथ बात करी होती है उसके पास इस मन के रेंड के लिए भी पैसे नहीं है उस सारे पैसे अपनी मदर को भेज देती है उसकी रूमेट उसे कह रहे होती है कि तुम ऐसा मत किया करो तुम सारे पैसे अगर तुम्हारी मदर को दे दोगी तो तुम्हें क्या रहेगा ये सब देवक भार से जाते जाते सुनता है रात में हम देखते हैं कि चाओ का मर्डर हो जाता है सुबा फिर से देवक को सू दिखती है उसे कहता है तुम हमेशा तुमारी रूममेट के साथ ही रहती हो अब मैं रेंट बढ़ाने वाला हूँ यह मना करे होती है और वहाँ से चली जाती है थोड़ी देर में यह फिर से चाओ को देखने के लिए जाता है तो उसकी बॉड़ी उसे दिखती है चाओ ने सुसाइड कर ली है इस तरीकी का सेट अप सिरियल किलर ने बनाय हुआ होता है थोड़ी देर में चाओ के साथ काम करने वाली कोवर कर भी वहा आ जाती है जब पुलिस इंवेस्टिकेशन होती है तो यह दोनों कहती है कि चाओ को हमेशा देख प्रिशराइज करता रहता था इसी वज़े से चाओ ने सुसाइड कर ली होगी यह बाते सब लोग सुन रहे होते है चाओ को ही सब लोग अब ब्रेम करने लग जाते है देख हमेशा जिसमें इसमें खाना खाता है वहाँ जब वो जाता है तब उसे खाना देने से मना कर देते है सब देवक पर बहुत ही गुस्सा है वो मीन के रेस्टोरंट में भी आता है पर आज रेस्टोरंट बन होता है सुख अपने बॉस के बास जाती है और उससे कुछ एडवांस मांगती है उसने सब पैसे अपनी मदर को भिज दिये है उसका बॉस उसे मना कर देता है इसके बाद वो देवक के पास आती है देवक को कहती है कि अवो रेड़ पे नहीं कर पाएगी वो घर खाली कर देने वाली है देवक से डिपॉसिट ले कर वो चली जाएगी देवक को लगता है कि चाओने सुजाइड कर ली है तो ये भी उसे ही दोज दे रही है ये उसे पूछ लेता है सुकेती है ये मुझे पता है कि तुम्हारी वज़े से ऐसा नहीं हुआ है हम सब को पता है कि तुम रव बोलते हो पर तुम दिल के साफ हो कोई रेड ने देवाया इसी वज़े से किसी को भी तुमने घर से बाहर आज तक नहीं निकाला है इसका घर छोड़ने का रीजन अलग है ये वो देवक को समझाती है ये देवक पर बिलीव करती है देवक चाओने ऐसा क्यों कियो होगा ये देखने के लिए चाओ के घर में आ जाता है वहाँ पर सब चीज़े वो देख रहा होता है तभी और एक आदमी वहाँ आ जाता है ये उसे मारने लग जाता है ये था है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो इसे पता ही नहीं है कि चाओ मर चुका है देवक उसे सब कुछ समझाता है यह जो आदमी है यह हमारा और एक main character है इसका नाम होता है पार्क चाओ बात कर रहा था कि उसे मिलने के लिए उसका friend आने वाला है यह वही उसका friend है पार्क भी detective ही था पार्क को जब मालूम होता है कि चाओ ने suicide कर ली है तो वो बिलिव नहीं कर पाता वो देवक से कहता है किसा हो ही नहीं सकता चाओ से मिलने के लिए बहुत सालों बात उसका बेटा आने वाला था वो अब सुसाइट क्यों करेगा इसे पक्का मालूम है कि चाओ का मर्डर हुआ है रात में सूग घर पर आती है तो उसके रूमेट का मर्डर हो चुका होता है यह बहुत इडर जाती है और पुलिस को कॉल लगा रहे होती है पर तभी हमें दिखता है कि उसके पीछे सिरिल किलर है यह बाहर जाने के लिए बहुत ही स्टागल करती है पर यह किलर उसे बहुश कर देता है देवक का रोम सूख के रोम के नीचे ही है उसे कुछ आवाजे सुनाएं देती है तो वो देखने के लिए जा रहा होता है सुद दरवाजा खोलने ही रही तो अपनी चावी से ओख खोलना जाता है तब वहाँ आसपास के लोग उसे रोख लेते है वो कहते हैं कि तुमारी वज़े से चाव मरा है और रेन के लिए अब रात में भी तुम लोग को परेशान कर रहे हो यह वहाँ से उसे निकल जाने के लिए कहते है देवक भी चला जाता है नेकस दिन देवक जब मिन से मिलने के लिए जाता है तो वहाँ डिरिक्ट्ट्ट्व पार्क होता है द्योग कुछ से बात नहीं करने होती पर पार्क उसके टेवल पर आकर बेट जाता है वो कहता है कि जिस तरह से 30 साल पहले मर्डर हो रहे थे उसी तरीके के मर्डर ये हो रहे है अब इस पैटर्न में एक लड़की मरने वाली है जिसके लॉंग हेर सोंगे द्योग को सू की आदाती है और वहाँ से चला जाता है जब वो फेस सू के रूम में चेक करने के लिए जा रहा होता है तो वहाँ एक लड़का होता है जबरदस्ती अंदर गुसरा होता है द्योग जब इसे स्पॉट कर लेता है तो वहाँ से भागने लग जाता है द्योग भी अपनी स्कुटी पर उसका पीछा करता है इसके पीछे-पीछे आ गया जाता है तो एक दंडे से द्योग को बेहोश कर देता है ये एक गली गुंडा है तो उसकी गैंग वो लेकर आता है द्योग से सब पैसे वएकराव चीन देते है डिटेक्टू पार्क भी बुढ़ा ही है और फिर भी इन से भीट जाता है सब को बहुत मारता है तब इस लड़के से पुछता है तो वहाँ कर क्या रहे थे ये लड़का कहता है ये सू की फ्रेंड मेरी गल्फ्रेंड है वो एक दो दूनों से मेरे फोन नहीं उठा रही ये इसके लिए वरीड था इसलिए घर में घुछ रहा था अब देवक और पार्क ये दोनों सू के घर में घुछ जाते है पार्क जब अपार्मेंट देखता है तो सू की फ्रेंड की बोड़ी फ्रिज में होती है देवक को ये देखकर बहुत ही सदमा लगता है इससे लगता है कि ये सू ही होगी पार्क उसे कहता है कि सू की वहाँ बॉडी नहीं है इसका मतलब है सू अभी भी जिन्दा है देवक फिर पुलिस को कॉल लगा रहा होता है पर पार्क उसे रोक लेता है पार्क उसे कहता है कि सू अभी भी जिन्दा है पर अगर हमने पुलिस को इन्वाल किया तो Serial Killer जल्दी ही उसे मार देगा पार्क कहता है कि हम दोनों को मिलकर अब उसे ढूनना चाहिए देवक बहुत सालों से इस शेहर में रह रहा है तो उसे इस शेहर के बारे में सब कुछ पता है और पार्क डिरेक्टिव था तो ये दोनों मिलकर सिरियल किलर को ढून सकते है चाओ ने इस सिरियल किलर की जो भी सब इन्वेस्टिकेशन की थी वो उसने एक नोट में रखी थी ये डोरबूक पार्क देखता है वापस सब सस्पेक के नाम होते है राद में पार्क और देख जब दिनर करते है तो देख केता है कि अगर मैंने उसे देखा होता तो मैं अभी उसे मार डालता पार्क अब अपनी पिछली स्टोरी सुनाता है जब 30 साल पहले इस केस को इन्वेस्टिकेशन कर रहा था तब उसने सिरियल किलर को देखा था वो कहता है कि गाड़ी में जाओ और उसका बॉस था बॉस जब इस किलर का पीछा करने लग गया तो किलर ने बॉस को इमार डाला पार्क जब आया तो उसने किलर को भागते वे देखा था सिर्फ किलर की आखी उसने देखी है पाक कहता है कि मैं सिर्फ उसकी आखों से उसे पहचान लोगा जाओ के डायरी के सब सस्पेक्ट को इन्वेस्टेशन करने के लिए देवक और पार्क अब घुमते है दोनों जब मिन के रेस्टोरन में होते है तब पाक देवक से कहता है कि मिन को भी इस सिर्फ किलर ने पकड़ा था वो उसे मारने वाला था पर मिन वहाँ से भाग गई थी पाक कहता है कि इस बारे में बात करना उसके लिए हार्ड हो सकता है फिर भी पाक उससे बात करना चाता है पर दियोग उसे वहाँ से उठा कर बाहर लेकर आता है यह जब बाहर आते है तब डॉक्टर्स का कैम चल रहा होता है यहाँ पर एक बुड़ा डॉक्टर अपनी वाइब जो विल्चेर में है उसे लेकर यहाँ वॉलेंडियर करता है जब पार्क इसे देखता है तो यह कहता है कि बहुत इसस्पीशेस है सिरियल किलर हमेशा इसे तरीके से वॉलेंडियर करते है इसे दूर से ही देखता है पर इसे लगता है कि यही सिरियल किलर हो सकता है इसके आखे चेक करते हैं और कहता है कि मैं आखों में आग डाल कर देखो तभी इस डॉक्टर की वाइब टॉयलेट कर देती है इसके आप कबड़े वेगे रहा डॉक्टर को ही चेंज करने पड़ेंगे तो उसकी वाइब को लेकर वहाँ से चला जाता है सू अभी भी जिन्दा है और किड्नापर ने उसे एक बेस्मेंट में बान कर रखा है सू को उसने कुछ आइविस भी लगाई है कुछ टीटमेंट सू पर चल रही है पाक का शक 100% इसी डॉक्टर पर है यह देवक को कहता है कि मैं डॉक्टर को फालो करूँगा और तुम उसके घर में कुछ जाना देवक लॉक्ट Niclet ही होता है तो उसे घर में जाने में कोई प्रॉलम नहीं आती घर में जाकर डॉक्टर की वाइफ को देखता है चलनने की कोशिश करती है पर यह पूरी पैरलाइस्ट होती है तो कुछ भी बोल नहीं सकती है घर जानते हुए बैक्यार्ड में एक शेड देखता है शेड को खोलने के कोशिश करता है पर इसमें एडवांस लॉक होता है पारक डॉक्टर का पीछा कर रहा है उस लड़के ने पूरी अब उसकी ग्याइंग लाई है वो पारक ओवा मारने वाला है पारक सब लड़कों से लड़ता है पर लास्ट में ये लड़का पारक के पेट में चाको खुषा देता है देख डॉक्टर के घर पर दोर खोलने कोशिश कर रहा है पर ये कर नहीं पा रहा हुता, तभी डॉक्टर वहाँ जाता है, उसे पुछता है कि तुम हो कौन, डॉक्टर केता है कि मैं सो को ढून रहा हूँ, डॉक्टर उसे निकल जाने के लिखेता है, दॉक्टर को शाग जाता है कि ये पुलिस को क्यों नहीं बुला रहा, उसे ये पुछता है कि इस शेड में क्या है डॉक्टर और द्योग दोना लड़ाई करने लग जाते है तभी वहाँ पार्क भी आ जाता है यह इंजोर्ड है पर इसने अब गण लाई हुई है यह डॉक्टर को एक जगा बेटने की लिखेता है द्योग जब अंदर जाता है तो वहाँ ओपियम की बाग होती है याने कि ड्रक्स के पोधे होते है डॉक्टर अपने सफाय में कहता है कि प्लीज इसे पुलीज को मत बताना मैं मेरी वाइफ के लिए यह सब उगाता हूँ वह पैरलाइस्ट है तो उसे हेल्प की ज़रूरत है उसे में ड्रक्स देता हूँ तो उसे 100% कंफर्म हो जाता है कि यही सिरियल किलर है यह अब अपनी गन से डॉक्टर को मारने वाला होता है पर देवक उसे रोक लेता है देवक को जड़कता है और गोली जलाता है पर एक खिलोनों की गन होती है डॉक्टर कहता है कि यह क्या है देवक पार्क के पॉकिट चेक करता पाक के लॉकेट में लिखा होता है कि यह अलजायमर का पेशन्ट है परक पुराना डिरिक्टिव है पर इसे भूलने की विमारी है तो इस पर कोई भी बिलियू नहीं कर सकता देवक अब हॉस्पिटल को कॉल करता है और पार के सन को भी कॉल लगाता है पाक को हॉस्पिटल में लेकर जाते है अब देवक से डॉक्टर बात करता है वो कहता है किल भी इस किसी को भी इसके बारे में पता ना मत देवक भी कहता है कि किसी को भी पता नहीं चलेगा और वहा चुका है इस डॉक के मुँए एक कपड़ा होता है देवक अपनी ही बिल्डी में एक आदमी के लौक बदल रहा था तभी उसने उसकी पैंड देखी थी यह फटी हुई थी और उसी पैंड का कपड़ा इस डॉक के मूँ में है यानि कि वही आदमी सिरियल किलर है यह जब देख रहा होता है तभी और एक पुलिस ओफिसर इन्वेस्टेशन करते करते यहां आ जाता है देख यहां से भाग जाता है पर पु देख को हैंड कफ करता है देख उस पर चिरता है कि भले देखतो लो कि यहां आसपास क्या है डिरेक्ट्टु देख पर बिलिव करता है यहां जो आदमी रहता है यह रेलवे के यहां काम करता है देख इस पुलिस को समझाता है कि अगर दूसरे पुलिस को तुने बता दिय तो सूख खत्रे में आ सकती है हमें उसके किलर को ढूणना है दूसरे पुलिस को ना बताते हुए ही अब वो इस रेलवे की हा जाते है देवक को गाड़ी में बैटने के लिए केक कर यह पुलिस आगे चला जाता है देवक गाड़ी में नहीं बैटता और खुद धूणने लग जाता है यहाब रुषियो आदमी मिल जाता है देवक पन्ना लेकर उससे कहता है कि इनोसंट मत बनो मुझे पता है कि तुमने इस सब लोगो को मारा है एक किलर देवक को मारने लग जाता है पुलीस वहा आता है पर पुलीस और इसकी भी फाइट होती है यह किलर आगे निकल जाता है पुलीस बेहोस होता है पर देवक किलर के पीछे भागता है किलर रस्ते से जाही रहा होता है तब ही एक गाड़ी उसे उडाग कर निकल जाती है देवक इस किलर के पास पोचता है ये मर रहा होता है तो मरते मरते द्योग को बता कर जाता है कि और एक killer है जिसने ये सब किया है next दिन देउग पुलीस को बताने कोशिश करता है कि और एक serial killer है पर अब serial killer मर चुका है और पुलीस συंवरों by complicated लगता है तो इस idea को drop कर देता है हम पता है कि में पर serial killer ने हमला किया था देवग जब उसके पास जाता है तो उसे कहता है कि मुझे please उस हमले के बारे में पताओ वो उसे killer को पकड़ने में help कर सकती है में भी uncomfortable होती है पर बात करने के लिए राजी हो जाती है यह कहती है कि जब उसने मुझे पकड़ा था तो मैं उसे देख नहीं पाई पर उसका strong smell मुझे आ रहा था उसके हाथ भी मुझे अजीब लगे जैसे उसकी छे उंगलिया हो अब देवक यहां से चला जाता है यह पार्क से मिलने के लिए hospital में आता है पार्क को जादा कुछ याद नहीं है तो देवक प्रिटेंड करता है कि उसका friend चाओ है जाते जाते हो देखता है कि पार्क के रूम में fool है और यही fool उसने डॉक्टर के पास देखे यहां डॉक्टर पर उससे शक जाने लग जाता है पार्क अभे भी कहे रहा होता है कि डॉक्टर ही था जिसने यह सब murder कि थे अब देवक डॉक्टर के पास फोच चाता है टॉक्टर उसकी परस जब चेक कर रहा होता है तो देवक देखता है कि इसकी छे उंगलिया तो नहीं है पर इसकी उंगलिओ पर एक mark है यानि कि Doctor ने उसकी एक उंगली काट ली होगी Doctor को एक एंफरंट केता है Doctor केता है मुझे लगता है कि आप तुम ज़ादा जीने नहीं वाले यानि कि Doctor ही रियल सिरियल किलर था Doctor को बहुत मारता है उसके शेर्ड में जहाँ भर घ्रक्स उगाता है उसमें और एक रूम होती है यहाँ पर सू भी है तो डॉक्टर सू के पास ही देवक को रखता है सू कुछ भी बोल नहीं पा रहे है डॉक्टर कहता है कि मैं इसे आप पैरलाइस करने वाला हूँ वो उसे मेडिसिन देखकर वो कभी चल फिर ना पाए इस तरीके से करने वाला होता है देवक पुछता है कि यह सब तुम क्यों कर रहे हो डॉक्टर कहता है कि मेरे वाइफ से अप में बोर हो चुका हूँ मैंने जब सू को देखा तो सू भी मेरी वाइफ की तरह ही दिखती है अब मैं इसके साथ रहूँगा मैं इसे लेने के लिए इसके घर पर गया था पर इसकी फ्रेंड वहा के तो मैं इसके फ्रेंड को भी मार दिया हमने रेलवे में काम करने वाला सिरियल किलर देखा है यह सिरियल किलर और लोगों को मार रहा था डॉक्टर ने जिस तरीगे से 30 साल पहले लोगों को मारा था यही पैटर्न वो फॉलो कर रहा था यह सिरियल गिलर चाओ को मारने के लिए गया था तब यह डॉक्टर को इसने स्पॉट किया था जब देवक और पुलीस इस सिरियल गिलर को पकड़ने के लिए गये इस रूम में डॉक्टर के पास एसीड है, यह एसीड इन दोनों पर भेखता है, पाक डॉक्टर पर जफ़क पड़ता है, वो देव को कहता है कि सूक को लेकर तुम यहाँ से चली जाओ, पाक और डॉक्टर दोनों फाइट करते, डॉक्टर कहता है कि उस दिन यानि कि 30 साल प होने के लिए, अब यह दोनों इस दूसरे को बहुत मारते है, डॉक्टर पाक पर गोली चला देता है, पाक वही गिर जाता है, और डॉक्टर अब देव के पीछे लग जाता है, देव के एक कंस्ट्रक्शन साइट पर जाक सूक को छुपा देता है, यहाँ पर यह दोनों हमें और उसमें कोई भी फरक नहीं रहेगा, अब थोड़े दिन में हम देखते हैं कि डॉक्टर जेल में है, पाक 30 साल पहले कुछ करने पाया था, पर वो अब खुश है, उसने सही से बदलाब ले लिया है, डेव भी बहुत इंजोरोड हो चुका था, तो होस्पिटल में ह आई हुई है, यह हमेशा से अकेला ही था, पर अब इसे हेल्प करने के लिए सू और मिन ये दोनों हैं, यही मूवी एंड हो जाती है, अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगाओगा, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा, बहुत सारी इस तरह की मूवीज ले